हलो फ्रेंट्स वेलकम टू दा जीएस मेंट्स आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार पुलिस मदनी से छेस नमासी पदों के लिए जो आपका एकजाम होने वाला है इसके लिए हम लोग इस वीडियो में जीके जीएस से पचास विबियाई प्रस्णों को कबर करेंगे जो आपके एकजाम के देशी से काफी ज़दा इंपोटेंट रहने वाला है तो अगर आप सभी लोग चैनल पनाय हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके वोगल वाले वेल आइकन को दबा दीजिए जिससे कोई भी बिहार पुलिस मदनी से सब्मदित वीडियो को तो जदा देर ना करते हुए अब हम लोग आते हैं अपने पहले प्रस्न पे आप सभी लोगों से पहला प्रस्न पूछा जा रहा है निमलिखित में कौन क्रिसी उत्पादों पर नियूंतम समर्थन मुल्य का निर्धारण करता है तो इसके लिए आपका सही जवाब अप्स लागत यूं मुल्य आयोग यानि कि CACP करता है ठीक है ना इसकी स्थापना 1965 में हुआ था ठीक है ना लेकिन इसका नाम बदल करके यानि कि 1985 में CACP रख दिया गया ठीक है ना और इसका मुख्याले पुछा जाए तो आप सभी नई दिल्ली आप सभी साथ साथ इसे ध्यान दखिएगा चलिए अगला प्रस्ण है आप सभी लोगों का दो नमबर भारत में दूद की उत्पदाक्ता को बढ़ाने के उदेश्थ से ओप्रेशन फर्ट की सुरुवात की सवर्ष की गई थी तो देखिए इसके लिए आपका सही जबाब अप्शन नमबर भी 1970 के दसक मे सुरुवात किया गया था और इसके जो नित्रित्व करता थे उनका नाम यानि की डाक्टर वर्गिज कुरियन था कहुं थे वर्गिज कुरियन ध्यान दखिएगा अगला प्रस्ण आप सभी से तीन नमर भारतिये जीस्टी मॉडल किस देश के भोग बैट मॉडल को अधार में से मुद्रा के किस रूप को संकिरन मुद्रा कहा जाता है देखिए इसके लिए आपका जो सही जबाब अप्सन नमबर ए एमोन हो जाएगा द्यान रखिएगा चलिए अगला प्रस्ण आप सभी लोगों का पास नमर से नीमन में से किस देश के एस्टॉक एस्चेंज का नाम है देखिए से जो है यह कहां का एक्सेंज एस्टॉक का नाम है आप सभी को बताना है किस देश का तो अप्सन नमबर ए थाइलेंड को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अगला प्रस्ण छो नमबर भारत ने अपना पहला परमाणू परिक्षण कव किया था तो देखिए इसके लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा तो आप सभी ध्यान रखिएगा 18 मई कहीं दिखाई दे रहा है तो अप्सन नमबर सी हो जाएगा ठीक चलिए साथ नमबर प्रस्ण है बिश्ववानी की दिवस प्रतिवर्ष की स्तिति को मनाया जाता है तो देख यह जो एस्तित है आपका कहा है 36 गण आप सभी लोग ध्यान रखिएगा ठीक चलिए अगला प्रस्ण आप सभी लोगों के लिए नव नमबर निम्न में से कौन संकटा पन जाती के उधारन नहीं है यानि कि संकट में कौन जाती नहीं है आप सभी लोगों को पताना है तो देखो टोडो और पक्षी यानि कि टोडो पक्षी जो है यहीं संकट में नहीं है बलकि कश्तुरवी मिर्गे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यहीं की बाग एतीनों क्या है संकट ग्रस्त जीव है दस नमबर प्रस्ण है सन्युक्त राष्ट पर्यारवन कारिकरम का मुख्य अगर नमबर आसोक ने बत्हरं का प्रचार प्रशार सिलंका में भी किया, इसका प्रमाण किस साहित से प्राप्त होता है देखिए, यह जो साहित्य है उसका नाम क्या हो जाएगा तो दीप वन्स और महावन्स इस दोनों से मिलता है आप सभी ध्यान रखिएगा इसलिए इस प्रस्ण का सही जबाग अप्सन नमबर डी हो जाएगा अगला प्रस्ण 13 नमबर धनवंतरी तथा कालिदास निम्न में से किसके दर्बार में रहते थे तो यह जो रहते थे तो चंद्रगुप्त दोईतिया अप्सन नमबर बी को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अगला प्रस्ण 14 नमबर किस इतियासकार ने बहादुर सा को साह ए बेखाबर कहकर पुकारा था साह ए बेखाबर कहकर के किसी पुकारा था तो देखिए इसके लिए आपका सही जबाब क्या हो जाएगा तो आप सभी अप्सन नमबर भी यनिकी खा भी खा को ध्यान रखेगा अगला प्रस्न आप सभी लोगों का पंदरा नमर चोसा का युद कब हुआ था तो देखिए चोसा का जो युद हुआ था या हिमावी और से खा के बेच हुआ था ठीक है ना इस युद में जो हुमायू था हुमायू पराजित हो गया था ठीक है और से खा क्या हुए थे बिजय हुए थे ठीक है ना देखिए तो यह जो युद हुआ था आपका 26 जुन 1549 को आप सभी लोग ध्यान रखेगा अगला प्रस्ण सोर नंबर बंगाली भासा में प्रकासित होने वाला पहला समस्चार पत्र निमलेखिस में से कौन था तो देखिए यह जो समस्चार पत्र था आपका यह दिग्द दर्शन आप सभी ध्यान रखेगा ठीक जिसका प्रकासन कप किया गया था तो 1826 डेट भी साथ साथ ध्यान रखेगा अगला प्रस्ण आप सभी लोगों का सत्र नंबर रैले कमिशन का गठन किस वायसराई के कारेकाल के दोरान किया गया था देखिए तो यह जो गठन था वह आपका लड करजन के सासनकाल में 19.02 में किया था इस बात को ध्यान रखेगा देखिए अगर आपको कोस्टन साफ नहीं देखिए तो अपने विडियो का क्वालेटी बढ़ा लीजिए गा नेट प्रोब्लम से आपको यानि की एर रा सकता है ठीक है न अगला प्रस्ण 18 नंबर आप सभी का ब्रेकन बिंक यानि की ब्रेकन बिंक पुष्टक के लेखक निमलिखि ठीक है ठीक है न चलिए अगला प्रस्ण आप सभी लोगों का 29 सब्सक्राइबाद मिल मजदूर हलतार के बाद मिल मालिकों के द्वारा कितने प्रतिसत देना सोविकार किया गया देखिए यह जो बोनस था आपका 35 प्रतिसत अप्सन नंबर डी को आप सभी लोग ध्यान र देखिए इंडियन सोसाइटी संगठन की इस्थापना आपका अप्सन नंबर भी अनंद मोहन बोस को ध्यान रखिएगा 1872 में हुआ तका हुआ था 1872 आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अगला प्रस्ण आप सभी का 21 नंबर निमलिकित में से भारतिय रास्टे कॉंगरेस गाउं में संपन प्रथम अधिवेशन था देखिए आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अपसर नंबर सी पचासवा अधिवेशन को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा ठीक है ना चलिए जो कहां हुआ था यानि कि पच्छी मंगाल के फैजपूर में हुआ ठीक है ना और इसकी अध्यक्षता जो किये थे वो आपका जोहरलाल नेहरू ने किया था ध्यान रखिएगा चलिए अगला प्रस्ण आप सभी लोगों का 22 नंबर कीस संधी के द्वारा त्रितिय अंगल इससे ले करके बानवेत तक या यूदकिया हुआ था चला था इसे विधियान रखिएगा अगला प्रशन 23 नंबर की सव व्ष जजिया कर को पुनह लागों किया गया था तो आप सभी अपंसन नंबर 20 16 i9 आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अगला प्रस्टन चोविश नमबर 18 संताउन की कराति का नेत्रित इलाहबाद में किसने के द्वारा किया गया था अप्रस्टन नमबर भी लियाकत अली को आप सभी लोग द्यान रखेगा पचीश नमबर प्रस्टन जलियावाला भाग हत्यकान के बाद किसने नाइट होट की उपाधि को त्याग दिया तो अप्सन नमबर सी रभी दरनाष टेगोर को आप सभी लोग द्यान रखेगा 26 नमबर प्रस्टन पर्थम विश्व कप हांकी का आईजन किस वर्ष किया गया था तो 1971 आप सभी अप्सन नमबर सी को द्यान रखेगा 27 नमबर सन्युक्त राष्ट के पर्थम महासचीव त्रीग वेली का संबंद किस देश से है तो नरवे आप सभी लोग द्यान रखेगा 28 नमबर प्रसीद अभिनेत्री यानिकी बैज यमती माला का संबंद किस सास्त्रिय नित्र से था तो अपसन नमबर डी भटर नायक आप सभी लोग द्यान रखेगा 29 नमबर निमलिखित में से किसका मिलन सही नहीं है मिलन सही नहीं है किसका देखिए महतमा गांधी के राजगाट सही है यानि जेल सिंग के एकता एस्तल सही है मुराजिज सही का अभायगाट लेकिन संकर दयाल सर्मा का कहां है आप सभी लोग को बताएगा और जब नहीं पूछा गया था इस प्रस्न के लिए सही जबाब आप सभी लोग का क्या हो जागा जल्दी से आप सभी लोग कमेंट में बताएगे तो देखिए इस प्रस्न के लिए जो आपका सही जबाब हो जागा वह क्या हो जाएगा यानि की इनका जो जनम एस्तल है वह कर्म भूमी है ना कि चैत्रा एस्तल आप सभी लोग दिया दखिएगा ठीक है न या डाक्टर भीम्रा अमबेटकर की यानि की समाधी एस्तल है चैत्रा भूमी चलिए अगला प्रस्ण आप सभी का 30 नमबर है भारत ने मंगल्यान का सफल परवेख्षण किस लंच वाहन के द्वारा किया तो देखिए इसके लिए आपका सही जवाब अप्सन नमबर भी PSLVXLC25 को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा 31 नमर प्रस्ण अधिक्तम जय विवीत्ता वाला प्रदेश निमलिखित में से किस परकार का होता है देखिए जय विवीत्ता वाला प्रदेश का बात किया जायत उस्टन कटी वेंधिये आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अगला प्रस्ण 32 नमर आप सभी लोगों का ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव का जो अर्थ होता है आपका क्या होता है तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अप्शन नमर एक हो वाई मंडेलिये कारवन डाइकसाइड के कारण सभ उर्जा का बी पासन है अतो बिकल्प क्या हो जाएगा अप सभी का अप्शन नमर एस सभी हो जाएगा अगला प्रशन 33 नम लिखित में से कौन गैर प्रमपरागर्थ उर्जा का सुरुत नहीं है गैर प्रमपरागर्थ उर्जा का सुरुत इस प्रशन को मदनी सिद में पूछा गया था और अप्शन नमर ए प्रमाड़ो उर्जा आप सभी ध्यान रखिएगा बाकी तीनों देखिए 34 नमबर प्रस्ण है देश के विभिन समुह में किसके साथ अउनांचल परदिश सीमा लगाती है अउनांचल परदिश राज्य की सीमा बताना है आप सभी को तो अप्शन नमबर सी भुटान, चीन और मैमार आप सभी लोग ध्यान रखेगा अगला प्रस्ण आप सभी का 35 नमबर निमलिखित में से भारत का प्रमुख जल यान निर्मान केंदर कौन सा है जल यान निर्मान केंदर आप सभी को बताना है तो अप्शन नमबर भी कोचिन को आप सभी लोग ध्यान रखेगा ठीक है न? चली अगला प्रस्ण आप सभी लोगों का 36 नमबर छीबरो पन विजली परिजना किस नदी पर रहस्तित है छीबरो पन विजली परिजना तो आपसन नमबर क्या हो जाएगा तो यनि कि घाघरा नदी आप सभी आपसन नमबर बी को ध्याँ दखेगा अगला प्रस्ण आप सभी का 37 नमबर कपास के उत्पादन में भरत का एस्थान बीश्व में कौन सा है तो कपास के उत्पादन में आपका दूइतिय एस्थान अपसन नमबर बीश सही हो जाएगा चलिए अगला प्रस्ण 38 नमर भारत में सीमा सड़क संगठन की स्थापना किस वर्ष किया गया था देखिए सीमा सड़क संगठन की स्थापना जो हुआ था आपका 1962 आप सभी अप्सन नमबर सी को ध्यान रखेगा अगला प्रस्ण आपका भिवियाई सीप किल्ला धारा किस राज्य में एस्थित है तो देखिए इसके लिए आप सभी लोग ध्यान रखेगा अप्सन नमबर डी हिमांचल प्रदेश में एस्थित है अगला प्रस्ण चालिस नमबर नैपाल हिमाल्या का विष्थार किन दो नदियों के 20 तक है तो देखिए नैपाल हिमाल्या का जो विष्थार है आपका अप्सन नमबर भी 40 से 30 नदि आप सभी लोग ध्यान रखेगा अगला प्रस्ण 41 नंबर भारतिय सम्मिधान के सम्मिधानिक उपचारों के अधिकार को भारतिय सम्मिधान की आत्मा और धिर्दे किस ने कहा था देखिए यहाँ जो कहे थे अप्सन नंबर यानि कि इसमें नहीं दिया गया है डाक्टर भीमरा अमबेटकर ने कहा था ठीक है ना लेकिन अप्सन में कोई नहीं है तो अप्सन नंबर क्या हो जाएगा इसके लिए अप्सन नंबर डी सही हो जाएगा ठीक है ना यानि कि अगला प्रस्ण नंबर आर्थिक नियोजन की सुची का भिषय है देखिए आर्थिक नियोजन जो है आपका अपसन नंबर सी समवर्ति सुची को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा अगला प्रस्ण चोवारिस नंबर असोक महता कमिटी जिसने पंचायती राज को कार्य पुन रिच्ण किया ने किस व्यवस्ता की संतुष्ची की थी देखिए इसके लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा अपसन नंबर बी यानिकी त्री एस्टरिय आप सभी लोग ध्यान रखिएगा इस प्रस्ण के लिए सही जवाब आपका अपसन नंबर बी दूई ए सभी लोगों का देख लिजी कि भारत में नियाईक पुनर रिक्षण की संकल्पना किस देश के समिधान से लिया गया है तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा या जो लिया गया है अप्सन नमबर अमेरिका के समिधान से ध्यान रखिएगा 46 नमबर प्रस्ण है समिधान के किस अनुसुची में विभीन राजियों में अनुसुचीत छेत्रों के प्रशाशन और नियंत्रण के लिए बिशेस उपबंध है देखिए बिशेस उपबंध का बात किया जाय तो आप्सन नमबर सी पांचिवी ध्यान दखिएगा अगला प्रस्ण आप सभी का 47 नमबर लोग सभा में केंदरशाशित प्रशेस के लिए कितने सित्य आरक्षी थै देखिए लोग सभा में जो आरक्षी सित्य है वह आपका अप्सन नमबर याणी की बी बी सित ध्यान दखिएगा अगला प्रस्ण आपका 48 नमबर बंधुआ मजदूर अधिनियम को संसद ने किस वर्ष परित किया था या जो परित किया था 1976 आप सभी लोग ध्यान रखेगा अगला प्रस्ण उन्चास नमबर है निमलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है देखिए सुमेलित नहीं है आप सभी को बताना है यानि कि ए है भाग दो में नगरिकता यह बात सही है भाग तीन में मौलिक करता भी यह चार के कितना कौ में आता है यही बात गलत है इसमें भाग चार में क्या आता है निति ने सकता तो और भाग 15 में निडवाचन तो नहीं पूछा गिया है तो आपका अप्सन नंबर भी हो जाएगा सही ठीक है अगला प्रस्ण आपके सेशन का लास्ट पचास नंबर है वर्स में लोग सभा के कम से कम कितने सस्त्र बुलाया जाने अनिवार है देखिये वर्स में कम से कम कितने सस्त्र आप सभी लोग ध्यान रखिएगा यहीं कि दो बार कितने बार दो बार आप सभी ध्यान रखिएगा अपसन नंबर भी जैसा कि आज के सेशन में हम लोग जिक्के-जीयस का अतिमात्तों प्रजाज प्रस्णों को कवर क हैं जो आपके बिहार पुलिस मद्दी से के द्रिष्टी से काफी ज़दा इंपोटेंट यह से संद रहेगा आप सभी चैनल पने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल एकुन को दबा देजिए जिससे बिहार कोई भी वीडियो आप से छूटे ना और प्रश्ण को ले करके आपको डाउट है तो हमें कमेंट में नम्बरिंग के सांथ जरूर बताइए ठीक है सेसन अच्छा लगाओ तो सेसन को लाइक किजिए ठीक है जड़ा से शेयर भी किजिए चलिए आज के सेसन को हम लोग यहीं करते हैं फिल्ब मिलते हैं अगले सेसन के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत